आज मैं आपको एक नया चीज़ सिखाने वाला हूं, वो ये है कि किसी भी टीवी के अंदर अगर YouTube ना चले, YouTube के अंदर अगर कोई भी दिक्कत आपको देखने को मिल रहा है, चाहे वो शुरुआत से हो या अभी अभी नया नया स्टार्ट हुआ है, कुछ इस प्रकार से अगर आपको मैसेज देखने को मिल रहा है कि this action is not allowed, अगर किसी भी टीवी के अंदर ये मैसेज देखने को मिले YouTube ऐप ओपन करने के बाद, तो इसको सॉल्व करने का जो तरीका है ना, आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। और ये वीडियो थोड़ा सा लंबी हो जाएंगे क्योंकि ये जो जानकारी आज के इस वीडियो के जरिए आपको देने वाला हूं वो सीखने की बात है और सीखने की चीज़ है। एक वीडियो अगर आप देख लिया, इन फ्यूचर में आपको कोई भी दूसरे वीडियो देखने की जरूरत नहीं है, इसलिए ये वीडियो थोड़ा सा लंबी हो जाएंगे, थोड़ा सा समय निकाल के इस वीडियो को जरूर देखिएगा। सबसे पहले आपको क्या करना है कि आपके टीवी के अंदर पहले से ही जो YouTube इंस्टॉल किया हुआ है वो आपको अनइंस्टॉल करना पड़ेगा। और वो अनइंस्टॉल करने के लिए आपको जाना पड़ेगा, ये देखिए, ये जो YouTube आप ऐप देख रहे हो ना, आपको फिर से एक बार खोल कर दिखा देता हूं कि अभी इस टीवी के अंदर अभी का कंडीशन कैसा है। देखिए, जैसे ही YouTube को ओपन करता हूं, यहाँ पे साफ-साफ देखने को मिल रहा है कि this action is not allowed. और ये प्रॉब्लम के पीछे काफी सारे कारण रहता है, ये भी मैं आपको आगे बताऊंगा। फिलहाल के लिए चलिए हम अपने YouTube ऐप को पहले अनइंस्टॉल करके देखता हूं कि ये अनइंस्टॉल होता है कि नहीं। इसके लिए हमें जाना पड़ेगा YouTube अनइंस्टॉल करने का जो सिस्टम कॉन्फ़िगरेशन होता है उसके अंदर। इसके लिए सारे जो टीवीज होते हैं ना, ये अलग-अलग ब्रांड के अंदर अलग-अलग जगहों पे रहता है, तो आपको ढूंढना पड़ेगा कि आपके टीवी के अंदर कहां पर ये ऑप्शन है। देखिए, इस टीवी के अंदर एप्लीकेशन मैनेजर के अंदर ये ऑप्शन है। हम एप्लीकेशन मैनेजर के ऊपर जाने के बाद यहाँ पे तीन ऑप्शन दिखाई दे रहा है। हम अनइंस्टॉल पर क्लिक करेंगे और अनइंस्टॉल पर क्लिक करने के बाद आपको क्या चीज देखने को मिलेंगे अच्छे से देखिए। यहाँ पे देखिए कुछ एप्लीकेशन हमें देखने को मिल रहा है। आप जाएंगे सिस्टम ऐप के ऊपर, यहाँ पे देखिए सिस्टम के ऊपर क्लिक करा और यहाँ पे YouTube दिखा रहा है। अब हमें क्या करना है कि YouTube के ऊपर क्लिक करना है, इसको अगर इंस्टॉल करना है तो। लेकिन यहाँ पे देखिए कि ये जो एप्लीकेशन आपको दिख रहा है YouTube का, यहाँ पे साफ-साफ लिखा हुआ है कि नो परमिशन टू अनइंस्टॉल, यानी कि इसके अंदर जो मदरबोर्ड डाला हुआ है उसके अंदर ऐसा परमिशन नहीं दिया हुआ है जहां पे हम लोग YouTube ऐप को अनइंस्टॉल कर सकूं। तो कोई बात नहीं दोस्तों, हम दूसरा जो रास्ता है वो हम अप्लाई करेंगे। मैं आपको दिखा देता हूं कि अगर आपके टीवी के अंदर अनइंस्टॉल का परमिशन दिया हुआ है तो आपको कैसे दिखेगा। इसलिए हम यूजर पॉइंट पे चलेंगे और यहाँ पे एक एप्लीकेशन एप्लीकेशन पहले से इंस्टॉल करा हुआ है तो इसके ऊपर जाके हम क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद आपको देखने को मिलेंगे कि अनइंस्टॉल का बटन आपको किस प्रकार से देखने को मिलेंगे। यहाँ पे देखिए लेफ्ट साइड के नीचे आपको अनइंस्टॉल का एक बटन देखने को मिल रहा है। अगर ऐसा ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा है YouTube ऐप के ऊपर क्लिक करने के बाद, सिंपली आप जाइए वहां पे अनइंस्टॉल बटन के ऊपर जाइए और उसके बाद क्लिक कर दीजिए। और क्लिक करने के बाद आपको ओके करना पड़ेगा क्योंकि आपको परमिशन देना पड़ेगा, डायरेक्टली ये अनइंस्टॉल नहीं होगा। और उसके बाद देखिए कि हमारा जो एप्लीकेशन है वो अनइंस्टॉल हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, हम अपने सिस्टम पर चलेंगे। हमारा जो वेबसाइट है ना, ये काम करने के बाद आपको जाना पड़ेगा अपना मोबाइल या कंप्यूटर के ऊपर। तो दोस्तों आप अपने मोबाइल फ़ोन या कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर आने के बाद जो आपको करना होगा स्टेप बाय स्टेप ये आप देख लीजिए। यहाँ पे आपको गूगल ओपन कर लेना होगा और यहाँ पे आपको सर्च करना पड़ेगा डी आई पी यानी कि Deep electronics E L E C T R O N I C S L A B Deep electronics lab. ये सर्च करने के बाद आपको एंटर कर देना पड़ेगा, यानी कि सर्च करना होगा। और सर्च करने के बाद आपको दीप Electronics LAB के बहुत सारे वेबसाइट मिल जाएंगे, लेकिन आपको जहां पे क्लिक करना होगा, यहाँ पे देखिए Deep electronics lab dot com जहाँ पे लिखा हुआ है, ऊपर आपको और एक वेबसाइट देखने को मिलेंगे Deep electronics lab shop dot in. यहाँ पे आपको हमारे जो पार्ट्स होते हैं LCD LED TV का, वो सारे चीज़ आपको यहाँ से मिलेंगे। लेकिन आपको जो ओपन करना होगा Deep electronics lab dot com, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना पड़ेगा यहाँ पे। और उसके बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक वेबसाइट ओपन हो जाएगा जो कि आप देख सकते हो। और इस टाइप का वेबसाइट ओपन होने के बाद आपको एक काम करना पड़ेगा, ऊपर राइट साइड के ऊपर में आपको एक सर्च बटन देखने को मिलेंगे। यहाँ पे सर्च करना पड़ेगा कि YouTube, Y U T U B E, YouTube search करने के बाद आपको एंटर कर देना पड़ेगा। जैसे ही आप एंटर करोगे आपके सामने दो पोस्ट आएंगे। यहाँ पे देखिए दो पोस्ट आपको देखने को मिलेगा। एक है download YouTube app for Android TV version 3.17.391 work on wall TV, यानी कि यहाँ पे लिखा हुआ है कि आप अपने टीवी के लिए यूट्यूब यानी कि Smart YouTube ऐप यहाँ से download कर लीजिए, जिसका वर्जन है 3.17.391, जो कि सारे टीवी में काम करेगा। अब हम क्या करेंगे कि इसके ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही इसके ऊपर क्लिक करेंगे हमारे सामने ये पूरा का पूरा हमारा जो वेबसाइट है ना, ये ओपन हो जाएगा। और आपको क्या करना पड़ेगा, नीचे जाना पड़ेगा। इस वेबसाइट के अंदर क्या लिखा हुआ है ना दोस्तों, सारे चीज़ आपको पहले समझ लेना पड़ेगा कि आखिर में यहाँ पे क्या लिखा हुआ है। अगर नहीं पता है तो आप इसको गूगल ट्रांसलेट में जाके इसको ट्रांसलेट करके देख सकते हो कि ये यूट्यूब जो ऐप है ना, ये किस लिए download करना पड़ेगा, इसके अंदर क्या क्या फंक्शंस और फीचर्स है, ये सारे चीज़ आपको यहाँ पे पढ़ लेना पड़ेगा एक एक करके। और सारे चीज़ जब आपका आ, मतलब पढ़ना कंप्लीट हो जाएगा और आप समझ लोगे कि एक्चुअल में ये एप्लीकेशन क्या है, तो उसके बाद आपको जाना पड़ेगा नीचे। नीचे जाने के बाद आपको यहाँ पे एक बटन देखने को मिलेंगे। यहाँ पे देखिए एक बटन है download APK करके लिखा हुआ है। तो ये जो बटन है ना, इस बटन के ऊपर क्लिक कर देना पड़ेगा आपको। Download APK के ऊपर जैसे आप क्लिक करोगे तो एक एप्लीकेशन यहाँ पे आपको आपके सामने download होना शुरू हो जाएगा। अगर नहीं शुरू हो रहा है तो एक नया जो विंडो या नया जो पेज है ना, वो ओपन हो जाएगा। चलिए हम जब तक ये ओपन नहीं होता हम थोड़ा सा वेट कर लेंगे, क्योंकि हमारा अभी इंटरनेट थोड़ा सा स्लो है। और जैसे ही यहाँ पे ओपन हुआ अब देखिए पेज अनरिस्पॉन्सिव दिखा रहा है, हम वेट करेंगे और क्लिक करेंगे और थोड़ा सा वेट करने के बाद हमारा ये डाउनलोड का जो बटन है ना वो हमारे सामने आ जाएगा। ये देखिए दोस्तों हमारे सामने ये download APK file download करने के लिए जो पेज है ना वो आ चुका है, जो कि हमने अपने गूगल ड्राइव पर अपलोड करके रखा हूँ ताकि ये ख़राब ना हो जाए। और उसके बाद राइट साइड में ऊपर आपको इस टाइप से एक डाउनलोड बटन देखने को मिलेगा दोस्तों। यहाँ पे देखिए अभी ये घूमने दीजिए, यहाँ पे देखिए एक डाउनलोड बटन दिख रहा है, आपको सिंपली यहाँ पे क्लिक कर देना पड़ेगा। और उसके बाद थ्री डॉट है ना, थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करके भी आप इसको डाउनलोड कर सकते हो। लेकिन मैं आपको चाहूँगा कि यहाँ पे जो डाउनलोड का बटन दिया हुआ है ना, इस डाउनलोड बटन के ऊपर क्लिक करिए और जैसे आप क्लिक करोगे ना तो हमारा ये एप्लीकेशन डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। चलिए थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। ये देखिए डाउनलोड एनीवे, जैसे ही हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे आप देखने को मिलेगा कि ये डाउनलोड शुरू हो जाएगा। ये देखिए दोस्तों डाउनलोड करने के लिए यहाँ पे आ चुका है। तो अब मैं यहाँ पे डाउनलोड जो फोल्डर है ना उसके ऊपर मैं सेव कर लूँगा। तो सिंपली हम इसको यहाँ पे सेव कर देंगे और हमारा ये एप्लीकेशन डाउनलोड हो चुका है। ये हमारा पहले काम हो चुका है। अब हम इन दोनों जो पेज है ना इस पेज को क्लिक कर देना, क्लोज कर देंगे और क्लोज करने के बाद हमारे यहाँ पे डाउनलोड पर जाएंगे और देख लेंगे कि हमारा एप्लीकेशन डाउनलोड हुआ है कि नहीं, वो बाद में देखेंगे दोस्तों। लेकिन उसके साथ ही साथ हमें और एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना पड़ेगा। यहाँ पे हम फिर से बैक करेंगे और बैक करने के बाद हमने अपने वेबसाइट पर और एक एप्लीकेशन अपलोड करके रखा हूँ। यहाँ पे देखिए download YouTube app for Android, ये तो आपने डाउनलोड कर लिए है, लेकिन यहाँ पे देखिए download crosswalk project run time for Android TV, अगर ये एप्लीकेशन नहीं डाउनलोड करोगे तो अपना यूट्यूब जो है ना वो ठीक नहीं होगा। इसके लिए आपको ये भी एप्लीकेशन को डाउनलोड करना पड़ेगा। तो हम इसके ऊपर सिंपली क्लिक कर लेते हैं। ये वाला एप्लीकेशन डाउनलोड करने का जो भी तरीका है ना वो भी सेम है, आपको सिंपली नीचे जाना है और उससे पहले आपको सारे चीज़ अच्छे से पढ़ लेना है। और यहाँ पे देखिए आपको देखने को मिलेंगे डाउनलोड एपीके फाइल, तो हम सिंपली इसके ऊपर क्लिक कर देंगे और क्लिक करने के बाद जो प्रोसेस आपने पिछले यूट्यूब को डाउनलोड करने के लिए अप्लाई किया था सेम चीज़ आपको यहाँ पर भी अप्लाई करना पड़ेगा। यहाँ पे डाउनलोड बटन आप यहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हो और ऊपर यहाँ से भी आप डाउनलोड कर सकते हो। आपको जहाँ क्लिक करना है वहाँ पे क्लिक करिए। उसके बाद आपको फाइनल डाउनलोड करने का जो लिंक है वो आपको आपके सामने ओपन हो जाएगा और उसके बाद आपको सिंपली इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करोगे इसको सेव करने के लिए आपके सामने वो आ जाएगा और यहाँ पे देखिए डाउनलोड होना शुरू भी हो चुका है। तो अब हमारा डाउनलोड करने का जो काम था ना वो कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पे देखिए अब इसको हम सेव कर लेंगे। अब हम इसको कर लेंगे क्लोज और इसको भी कर लेंगे क्लोज। अब हम क्या करेंगे कि एक पेन ड्राइव लेंगे और पेन ड्राइव लेने के बाद हम उस पेन ड्राइव के अंदर ये जो दोनों एप्लीकेशन हमने डाउनलोड करा हूँ, चलिए मैं एक बार डाउनलोड फोल्डर को क्लिक करके ओपन कर देता हूँ। यहाँ पे देखिए ये हमारा डाउनलोड, तो ये जो दो एप्लीकेशन आपके सामने दिख रहा है ना, क्रॉसवॉक और ये जो हमारा यूट्यूब ऐप, तो इन दोनों एप्लीकेशन को हम सिलेक्ट करेंगे और सिलेक्ट करने के बाद इसको हम कर लेंगे कॉपी।
और कॉपी करने के बाद हमने अभी अभी जो पेन ड्राइव लगाया हूँ उस पेन ड्राइव के अंदर जाके पेस्ट कर दूंगा। यहाँ पे मैंने पहले से यहाँ पे पेस्ट करके रखा हूँ, तो मैं दोबारा इसको पेस्ट नहीं करने वाला हूँ। चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पे पेस्ट करके। यहाँ पे देखिए आ चुका है। चलिए दोनों आ चुका है और पहले जो दो था इसको मैं डिलीट कर देता हूँ। चलिए, और अब मैं इस पेन ड्राइव को यहाँ से बाहर निकाल लेता हूँ। इजेक्ट कर लिया और बाहर निकाल लिया हूँ। और
ये देखिए मेरे हाथ में ये जो पेन ड्राइव आप देख रहे हो ना, इसी पेन ड्राइव के अंदर मैंने वो दो एप्लीकेशन जो अपने वेबसाइट से डाउनलोड करा था वो इसके अंदर मैंने डाल दिया हूँ। अब मैं क्या करूंगा कि इस पेन ड्राइव को, ये जो टीवी आप देख रहे हो, इस टीवी के जो यूएसबी पोर्ट है ना, उस पोर्ट के अंदर लगा दूंगा। और उसके बाद आपको आगे क्या काम करना होगा, कैसे करना होगा, ये मैं आपको समझाऊंगा। मैंने पहले ही भी कहा था आपको कि ये वीडियो थोड़ा सा लंबी हो जाएंगे और ये वीडियो देखने के बाद आपको दूसरे किसी वीडियो को देखने की जरूरत नहीं पड़ेंगे। अगर आपके टीवी के अंदर कोई यूट्यूब के रिलेटेड प्रॉब्लम आ रहे हैं, चाहे आपके पास पुराना एंड्रॉयड बोर्ड हो या नया एंड्रॉयड बोर्ड हो। तो चलिए हमने अपने पेन ड्राइव को टीवी के साथ कनेक्ट कर दिया हूं। अब हम चलेंगे फाइल मैनेजर पर। अगर आपका टीवी एंड्रॉयड हुआ तो उसके अंदर एक ना एक फाइल मैनेजर एप्लीकेशन रहेगा ही रहेगा। इसलिए मैं अपने टीवी का अंदर हैंड के जरिए जो माउस का पॉइंट होता है ना, उसके मदद से आपको क्लिक करके दिखाऊंगा। अभी चलिए यहाँ पे देखिए ऐप स्टोर है, तो यहाँ पे फाइल मैनेजर ये वाला जो एप्लीकेशन है ना, ये हम ओपन करेंगे। और ओपन करने के बाद आपको क्या देखने को मिलेंगे, दो आपको यहाँ पे और ऑप्शन, एक ऑप्शन तो इंटरनल स्टोरेज के लिए हो गया और हम लोग अलग से जो एक्सटर्नल स्टोरेज के अंदर अटैचमेंट करा हूँ उसके अंदर आपको क्लिक करना पड़ेगा, यानी कि एंटर करना पड़ेगा। और जैसे ही एंटर करोगे तो हमने दो एप्लीकेशन यहाँ पे जो डाल के रखा था, यहाँ पे देखिए दो एप्लीकेशन, एक यूट्यूब है एक क्रॉस वॉल के। आपको जूम करके दिखा देता हूँ कि दोनों एप्लीकेशन जो हमने वेबसाइट से डाउनलोड करा था वो दोनों के दोनों है या नहीं। देखिए एपीके एपीके जो कि एक क्रॉस वॉल के, एक स्मार्ट यूट्यूब ऐप है। तो एक एक करके दोनों एप्लीकेशंस को इंस्टॉल कर लेना पड़ेगा। सिंपली आप इसके ऊपर जाइए और, और क्लिक करिए और क्लिक करने के बाद आपको नीचे दो ऑप्शन देखने को मिलेंगे। आप सिंपली मतलब नेक्स्ट करिए और इंस्टॉल कर लीजिए। इंस्टॉल करने के लिए थोड़ा सा समय लगेगा क्योंकि ये पुराना टीवी है और इसके अंदर जो प्रोसेसर लगा हुआ है वो उतना ज़्यादा उसका क्षमता नहीं है कि काम को बहुत ही तेज़ी के साथ कर सके। और इसका एंड्रॉयड जो वर्जन है ना वो 4.4 वर्जन है। तो अगर आपके पास एंड्रॉयड 4 वर्जन है तो भी आप ये काम कर सकते हो। टीवी में अगर यूट्यूब नहीं चल रहा है तो चला सकते हो। यहाँ पे देखिए यूट्यूब ऐप इंस्टॉल हो चुका है। अब आपको यहाँ पे ओपन नहीं करना है, आपको कर देना है डन पर क्लिक। अगर आप यहाँ पे ओपन कर दोगे तो आपका यूट्यूब ऐप नहीं चलेगा, इसलिए आप गलती से भी ओपन ना करें। यहाँ पे डन पर क्लिक कर दीजिए और जैसे ही आप डन पर क्लिक करोगे आपके सामने ऐसा आ जाएगा। दूसरा वाला जो एप्लीकेशन है जो हमने मतलब दूसरे वेबसाइट से, यानी कि हम उसी वेबसाइट से दूसरा वाला जो मतलब एप्लीकेशन डाउनलोड करा हूँ, इसको भी आपको
इंस्टॉल कर लेना पड़ेगा। और इस एप्लीकेशन का जो साइज है ना वो यूट्यूब ऐप से थोड़ा सा ज़्यादा है, इसलिए इसको इंस्टॉल करने के लिए थोड़ा सा ज़्यादा समय लगेगा। और उसके बाद आपको क्या करना है, यानी कि ये वाली एप्लीकेशन डाउनलोड हो जाने के बाद क्या ऑप्शन आपको देखने को मिलेंगे और उस ऑप्शन के साथ आपको क्या करना पड़ेगा ये भी मैं आपको बता देता हूँ। थोड़ा सा जूम करके देख लीजिए कि ये X W A L K C O R E library लिखा हुआ है। एक्चुअली ये एप्लीकेशन क्या काम करेगा कि कुछ एप्लीकेशंस को चलाने के लिए काम करेगा, इसीलिए देखिए ये ओपन का ऑप्शन नहीं आ रहा है, सीधा सीधा डन का ऑप्शन आ रहा है। सिंपली आप इसके ऊपर जाके डन कर दीजिए और आपका काम हो गया है कंप्लीट। और अब आपको अपने टीवी के साथ वाईफाई या इंटरनेट कनेक्शन कर लेना पड़ेगा। और उसके बाद देखिएगा आपके टीवी के अंदर दो YouTube ऐप देखने को मिलेगा। ये जो Smart YouTube TV है ना, ये आपको ओपन करना पड़ेगा। इसी के बारे में हम बात करा था और इसी एप्लीकेशन को हमने इंस्टॉल करा हूँ। ये पहले से नहीं था, ये हमने अलग से इंस्टॉल करा हूँ, जो कि डाउनलोड करने के बाद इंस्टॉल करा हूँ। और ये हमारा पहले वाला जो यूट्यूब लिखा हुआ है ना, ये आपको ओपन नहीं करना है। अगर इसको ओपन करोगे तो नहीं चलेगा। और दूसरा वाला जो Smart YouTube TV जो है ना, ये आपको ओपन कर लेना पड़ेगा। सेम टू सेम दोस्तों, जो पहले यूट्यूब था वही ये वाला यूट्यूब है, लेकिन ये चलेगा इसके अंदर क्योंकि आपका टीवी जो है ना एक पुराना वर्जन है। आप देखिए इसको ओपन जब करोगे ना फर्स्ट टाइम तो आपको सामने बहुत सारे ऑप्शन दिखाई देगा। तो आपको सबसे लास्ट वाला यानी कि ऊपर लाइन का सबसे लास्ट वाला जो ऑप्शन है ना, यहाँ पे देखिए एल I T E लिखा हुआ है, ए एल टी, तो इसको आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा, नहीं तो आपका यूट्यूब फिर भी नहीं चलेगा। और जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करोगे तो आपके सामने थोड़ा सा एक मिनट टाइम लेगा और यहाँ पे आपको ओके कर देना है। और ओके करने के बाद येस कर देना है यहाँ पे। और जैसे ही आप येस करोगे तो थोड़ा सा बफरिंग के लिए टाइम लगता है। और जैसे ही आपका एक मिनट कंप्लीट हो जाएंगे तो हमारा यूट्यूब जो है ना, इस टीवी के लिए जो भी कॉन्फ़िगरेशन चाहिए ना वो उसके साथ अटैचमेंट हो जाएगा, कनेक्ट हो जाएगा और हमारे सामने यूट्यूब का जो भी वीडियोस है वो हमें दिखाई देने लग जाएगा। तो चलिए थोड़ा सा देख लेते हैं वेट करके कि कितना टाइम लेता है इस टीवी के अंदर। और दोस्तों जब ये काम चलेगा ना, आपको गलती से भी बैक नहीं करना है। देखिए आपके सामने यूट्यूब खुल गया है और आपने यूट्यूब के ऊपर कोई भी वीडियोस चला के मजा ले सकते हो। जो वीडियोस आपको पहले नहीं देखने को मिल रहा था, जो कि पहले नहीं चल रहा था, आप देखिए ये बहुत ही अच्छे तरीके से चल रहा है। और मैं यहाँ पे अपना ही वीडियो चला के दिखाऊंगा ताकि कोई कॉपीराइट का इशू ना रहे। हमने पहले भी काफ़ी कॉपीराइट खा चुका हूँ और अब नहीं खाना चाहता हूँ, इसलिए हम अपने जो Deep Electronics LAB का ऑफिशियल साइट है वो हम जो यूट्यूब चैनल है वो हम मतलब सर्च करेंगे।
और सर्च करने के बाद वीडियोस भी चला के दिखाएंगे। ये देखिए, ये हमारा यूट्यूब चैनल ओपन हो चुका है और वीडियोस भी आ चुका है। सिंपली लैपटॉप डिस्प्ले जो उसके ऊपर वीडियो बनाया था उस वीडियो को मैं चालू कर देता हूँ और चालू करने के बाद आपके सामने ये वीडियो चालू होना शुरू हो जाएगा और बहुत ही स्मूथ तरीके से आपको देखने को मिलेंगे। कोई भी आपको लैग देखने को नहीं मिलेंगे। अगर थोड़ा बहुत इधर उधर का लैग देखने को मिल रहा है वो भी इंटरनेट के स्पीड के ऊपर आपका डिपेंड करेगा। हमारे यहाँ पे इंटरनेट स्पीड तो है लेकिन उतना ज़्यादा अच्छा नहीं है इस सिचुएशन में। देखिए थोड़ा सा लैग भी नहीं आ रहा है, मतलब थोड़ा सा आपको माइनर सा ही आपको नोटिस में नहीं आएगा। तो इस तरीके से दोस्तों आप अपने पुराने टीवी के अंदर भी यूट्यूब चला सकते हो। अगर आपके टीवी के अंदर पहले से ही यूट्यूब इंस्टॉल करा हुआ है और वो यूट्यूब एप्लीकेशन ओपन करने के बाद नहीं चल रहा है, चाहे वो एरर दिखा रहा है, चाहे वो this action is not allow का मैसेज दिखा रहा है, तो आप इस प्रोसेस को फॉलो कर लीजिए। आपको थोड़ा सा टाइम देना पड़ेगा, लगभग 20 से 25 मिनट लगेगा इस सारे काम को करने के लिए। अगर आपके पास नॉलेज है तो आपको लिए 5 से 10 मिनट का टाइम लगेगा ये सारे काम करने के लिए। उसके बाद आप अपने घर बैठे ये सारे कर सकते हो। सॉफ्टवेयर और एप्लीकेशन डाउनलोड करने के लिए Deep electronics dot com visit करिए और इसी प्रकार के वीडियोस आगे आने वाले दिनों में देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए ऑल the best.